IPL 2024 का सातवां मैच चेन्नई सुपर किंग्स यानी CSK और गुजरात टाइटंस यानी GT के बीच 26 मार्च को खेला जाना है। दोनों टीम इस सीजन अपना दूसरा मुकाबला खेलेंगी। यह मैच चेन्नई के MA Chidambaram stadium में खेला जाएगा। दोनों टीम अपने नए और युवा कप्तान ऋतुराज गायकवाड़ और शुभमन गिल के साथ मैदान पर उतरेंगे। दोस्तों, अगर आप भी टॉस मैच सेशन की सटीक रिपोर्ट जानना चाहते हैं तो आप Sanju bhai से संपर्क करें। इनका काम बहुत बेहतर है। मैंने खुद इनका काम चेक किया है, तो एक बार आप इनसे संपर्क ज़रूर करें। इनका कॉन्टैक्ट नंबर डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ऐसे हो सकती है CSK की प्लेइंग 11 पहले मैच में शानदार जीत दर्ज करने वाली। CSK दूसरे मुकाबले के दौरान अपनी प्लेइंग 11 में कोई बड़ा बदलाव नहीं करना चाहेगी। इम्पैक्ट प्लेयर के रूप में शिवम दुबे का बल्ला जमकर बोला था, ऐसे में वह एक बार फिर अच्छा करना चाहेंगे। गेंदबाजी में मुस्तफिजुर रहमान कमाल करना चाहेंगे। संभावित एकादश: ऋतुराज गायकवाड़ कप्तान, Sachin Ravindra, Ajinkya Rahane, Daryl Mitchell, Ravindra Jadeja, Sameer Rizvi, Mahendra Singh Dhoni wicketkeeper, Deepak Chahar, Maheesh Theekshana, Mustafizur Rahman और तुषार देशपांडे। इस संयोजन के साथ नजर आ सकती है जीटी। जीटी के लिए शुभमन एक बड़ी पारी खेलना चाहेंगे। रिद्धिमान साहा पावर प्ले के ओवरों में तेजी से रन बनाने को दिखेंगे। राशिद खान और उमेश यादव के अनुभव की टीम एक बार फिर फायदा उठाना चाहेगी। पूरी टीम काफी मजबूत नजर आ रही है। संभावित एकादश: शुभम गिल कप्तान, Wriddhiman Saha wicketkeeper, Sai Sudharsan, Vijay Shankar, David Miller, Azmatullah Omarzai, Rahul Tewatia, Rashid Khan, Umesh Yadav, Sai Kishore और स्पेंसर जॉनसन। ये हो सकते हैं impact subs player. CSK Shardul Thakur, Shivam Dube, Shaikh Rasheed, Nishant Sindhu और Moeen Ali. GT BR Sharath, Mohit Sharma, Manav Suthar, Abhinav Manohar और नूर अहमद। इन खिलाड़ियों के प्रदर्शन पर रहेगी नजर। गायकवाड़ ने पिछले 10 मैच में 144.39 के स्ट्राइक रेट से 335 रन बनाए हैं। उनकी औसत 37.22 की रही है। शुभम के बल्ले से पिछले 10 मैच में 75 से ज़्यादा की औसत से 600 से ज़्यादा रन निकले हैं। रचिन ने अपने पहले IPL match में 15 गेंद में 37 रन बनाए थे। दीपक ने पिछले 8 मैच में 14 विकेट झटके हैं। मोहित के नाम पिछले 10 मैच में 21 विकेट हैं।